Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं एंडोक्राइन ग्लैंड के अंतर्गत आने वाले थायराइड ग्रंथि के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप कभी मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इसमें जो भी टॉपिक बताए जा रहे हैं वे हंड्रेड परसेंट हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है और बहुत ही बेहतरीन ढंग से बताया जाएगा जो आप कभी नहीं भूलेंगे, इसलिए वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। एंड दोस्तों, ग्रंथियां जो है ग्लैंड जो है तीन प्रकार की होती हैं। एंडोक्राइन यानी कि अंतःस्रावी ग्रंथि, एक्सोक्राइन यानी बाह्य स्रावी ग्रंथि, मिश्रित यानी मिक्स्ड ग्रंथि। इसके बारे में वीडियो बना चुकी हूँ। एंड दोस्तों, अंतःस्रावी के अंतर्गत पीयूष ग्रंथि, हाइपोथैलेमस, पीनियल ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड, थाइमस, एड्रिनल, सेक्स ग्रंथियां आती हैं, जिसमें से मैं पीयूष ग्रंथि के बारे में वीडियो बना चुकी हूँ। आज मैं एंडोक्राइन या ग्रंथि के अंतर्गत आने वाले थायराइड ग्रंथि के बारे में डिटेल में बता रही हूँ। एंड दोस्तों, इससे पहले मैं कहना चाहूंगी कि यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, सभी वीडियो को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज क्वेश्चंस के बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर, थायराइड ग्रंथि के बारे में जानते हैं डिटेल में। जैसा कि दोस्तों, थायराइड ग्रंथि जो है शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है और सबसे छोटी कौन है दोस्तों? पिट्यूटरी ग्लैंड यानी पीयूष ग्रंथि। तो सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है? थायराइड ग्रंथि। ध्यान में रखिएगा दोस्तों, तीन चार प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है, तो यकृत हो जाएगा यानी कि लीवर। और शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन है, तो पीयूष ग्रंथि। शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है, तो थायराइड ग्रंथि। और शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि यानी मिक्स्ड ग्लैंड कौन है, तो अग्नाशय हो जाएगा। इस पॉइंट को आपको ध्यान में रखना जरूरी है। एंड दोस्तों, थायराइड ग्रंथि का जो भार है वो 25 से 30 ग्राम होता है और ये थायराइड ग्रंथि पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं में बड़ी होती है। और यह कहाँ पे स्थित होती है दोस्तों? यह हमारे गर्दन के स्वर यंत्र लैरिंग्स यानी कि जहाँ पे कंठ होता है वहां की कार्टिलेजों यानी कि उपास्थियों के पास यानी कि अगल बगल भागों पर दोनों तरफ दो पिंडों में स्थित एक रिबन के आकार की आकृति जैसे होती है। इसकी संरचना गुलाबी एच आकार की होती है और यह संयोजी ऊतक की बनी होती है।
दोस्तों, इसमें दो प्रकार के हार्मोन्स स्राव होता है। पहला है टी थ्री, जिसे टायरो ट्राई आयोडोथायरोनिन बोला जाता है, और दूसरा है टी फोर, यानी इसे थायरॉक्सिन या टेट्रा आयोडोथायरोनिन बोला जाता है। जो टी थ्री होता है ट्राई आयोडोथायरोनिन, उसको थायरोडाइड हार्मोन भी बोला जाता है। और टी थ्री जो होता है वो टी फोर से चार गुना ताकतवर होती है, किंतु अस्थायी होती है। यह बीस परसेंट उत्पादित होता है। एंड दोस्तों, यह शरीर के सभी तंत्रों की क्रियात्मक क्रियाओं को प्रभावित करती है, जैसे शारीरिक वृद्धि व विकास, चय अपचय क्रिया, शारीरिक तापमान, हृदय दर आदि को। एंड दोस्तों, जो टी फोर होता है, जिसे थायरॉक्सिन या टेट्रा आयोडोथायरोनिन बोला जाता है, यह टी थ्री का प्रो हार्मोन थायरॉक्सिन होता है। यह 80 परसेंट उत्पादित होता है। दोस्तों, जैसा कि टी थ्री और टी फोर हार्मोन जो होता है, यह पिट्यूटरी ग्रंथि के थायरोट्रोफिन हार्मोन के उत्तेजित करने पर थायराइड ग्रंथि से उत्पादित होता है। दोस्तों, इन दोनों के अतिरिक्त एक और कैल्सीटोनिन का स्राव भी थायराइड ग्रंथि करता है, कैल्सीटोनिन का भी स्राव करता है। यह रक्त व हड्डियों के रक्त व हड्डियों में कैल्शियम व फास्फेट की मात्रा को नियंत्रित व पैराथायराइड हार्मोन की क्रिया पर भी नियंत्रण करता है, रखता है कौन? कैल्सीटोनिन। और कैल्सीटोनिन थायराइड के सी सेल से निकलता है। जैसा कि दोस्तों, थायराइड ग्रंथि के महत्व की खोज जो है सबसे पहले कोचर ने किया था। कोचर जो स्विस सर्जन थे, अठारह सौ तिरासी में इन्होंने किया था। अब बात करते हैं दोस्तों, थायराइड हार्मोन के कार्य क्या है, थायराइड ग्रंथि का कार्य क्या है। जैसा कि दोस्तों इसका कार्य है, इसका थायरॉक्सिन हार्मोन जो होता है, थायराइड का जो थायरॉक्सिन हार्मोन होता है, सभी प्रकार की उपापचय क्रियाओं की गति को नियंत्रित व ऑक्सीकृत प्रक्रियाओं की गति को तीव्र करता है। ये ध्यान में रखिएगा, जब भी चयापचय क्रिया की बात कहे वहां पे थायराइड ग्रंथि होगा, ठीक है दोस्तों। सभी प्रकार की उपापचय क्रियाओं को यह नियंत्रित करता है, सभी प्रकार के चयापचय क्रियाओं को यह नियंत्रित करता है। अगर पूछे कि चयापचय क्रियाओं को सभी प्रकार के कौन नियंत्रित करता है, तो ग्रंथि में पूछेगा तो थायराइड ग्रंथि, हार्मोन में पूछेगा तो थायरॉक्सिन हार्मोन, ठीक है। और क्या क्या कार्य करता है थायरॉक्सिन हार्मोन? यह आंत्र में ग्लूकोज के अवशोषण, कोशिकाओं में ग्लूकोज की पूर्ति, बीएमआर यानी आधारी उपापचय दर यानी कि बेसल मेटाबॉलिक रेट एंड हृदय स्पंदन दर एंड प्रोटीन संश्लेषण की गति एवं शरीर के ताप आदि को नियंत्रित करता है। इसको ध्यान में रखिएगा सभी पॉइंट को। एंड दोस्तों यह मुख्यतः शरीर की विभिन्न प्रक्रियाओं के उपरांत तापक्रम को तापक्रम को नियंत्रित करने का कार्य करता है। एंड दोस्तों थायरॉक्सिन जो होता है वृद्धि एवं भिन्नन यानी ग्रोथ एंड डिफरेंशिएशन के लिए भी अत्यंत आवश्यक है। यह एड्रिनल कॉर्टेक्स तथा जननों की क्रिया को उत्तेजित करता है तथा पिट्यूटरी ग्रंथि की क्रिया में भी भाग लेता है। जैसा कि दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इसके अल्प क्रियाशीलता यानी अल्प स्राव से और इसके अधिक स्राव से कौन-कौन से रोग हो जाते हैं। जब इसका अल्प स्राव होता है तो और जब अधिक स्राव हो जाता है तो। तो दोस्तों तो सबसे पहले बात करेंगे कि थायराइड की अल्प क्रियाशीलता यानी अल्प स्राव से कौन-कौन से रोग होते हैं। जैसे कि दोस्तों हमारे थायराइड हमारे शरीर में थायरॉक्सिन की यदि अल्प क्रियाशीलता हो या अल्प स्राव हो तो उपापचय दर हमारी धीमी हो जाती है और भोजन में आयोडीन की कमी हो जाती है। मूत्र में आयोडीन के अधिक उत्सर्जन के कारण हमारे शरीर में आयोडीन की कमी हो जाती है और इसके परिणाम स्वरूप निम्न रोग होते हैं। तो कौन-कौन से रोग होते हैं इसके अल्प स्राव से? तो पहला है जड़ वामनता, जिसे क्रिटेनिज्म बोला जाता है। जड़ वामनता, क्रिटेनिज्म, मिक्सीडिमा, घेंघा और हासीमेटो का रोग हो जाता है अल्प क्रियाशीलता से, अल्प स्राव से। तो पहला है जड़ वामनता, क्रिटेनिज्म। यह बच्चों में थायरॉक्सिन की कमी के कारण होता है। किसमें होता है? बच्चों में। और इससे क्या-क्या लक्षण उत्पन्न होते हैं जड़ वामनता में? बच्चों के थायरॉक्सिन की कमी के कारण क्या-क्या होता है? उपापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म धीमी हो जाती है, शारीरिक व मानसिक विकास मंद हो जाती है यानी रुक जाती है तथा हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं, बौने यानी दीवार पर हो जाते हैं, मतलब बड़े नहीं होते हैं, उसकी वृद्धि रुक जाती है, हाथ पांव बेमेल हो जाते हैं यानी छोटे बड़े हो जाते हैं, त्वचा मोटी सूखी लटकी जैसी हो जाती है, पेट निकला हुआ, होठ मोटे, जीभ मोटे व लटकी जैसी हो जाती है, चेहरा फूला फूला सा हो जाता है, जननांगों का विकास पूरा नहीं हो पाता है। ये सारे लक्षण होते हैं जड़ वामनता क्रिटेनिज्म की।
एंड दूसरा रोग होता है अल्पक्रियाशीलता से मिक्सीडीमा। यह वयस्कों में थायरॉक्सिन की कमी से होता है। इसमें चयापचय धीमी हो जाती है, मोटापा हो जाता है, आलस्यपन लगता है, दिमाग कमजोर हो जाता है, त्वचा के नीचे श्लेष्मा जमा हो जाता है, श्वास दर एवं रक्तचाप बढ़ जाता है, किसी भी कार्य में मन नहीं लगता है, जनन या यौन परिवर्तन की क्रिया भी धीमी हो जाती है। एंड तीसरा होता है रोग आपका थायरॉक्सिन की अल्प, थायराइड की अल्प क्रियाशीलता से सामान्य घेंघा या गलगंड, जिसे सिंपल ग्वाइटर बोलते हैं। जैसे कि दोस्तों भोजन में आयोडीन की कमी होने पर थायराइड ग्रंथि बड़ी होकर फूल जाती है। पहाड़ी क्षेत्रों में जहां पानी में आयोडीन की कमी होती है वहां अधिकांश लोगों में घेंघा रोग पाया जाता है। ऐसे क्षेत्र को घेंघा क्षेत्र या गोइटर बेल्ट कहते हैं। एंड चौथा रोग होता है थायराइड की अल्प क्रियाशीलता से हाशिमोटो का रोग। इसमें क्या होता है दोस्तों कि जब थायराइड ग्रंथि का स्राव इतना कम हो जाता है कि स्राव को बढ़ाने के लिए जो दवा दी जाती है, औषधि दी जाती है, वह दवा का काम न करके विष का काम करने लगती है। तो दोस्तों ये थायराइड को नष्ट कर देते हैं। इसे एंटी इम्यून रोग या थायराइड की आत्महत्या, सुसाइड ऑफ थायराइड भी कहते हैं इसको। ये तो था थायराइड की अल्प क्रियाशीलता से होने वाले रोग। अब बात करते हैं थायराइड की अति क्रियाशीलता यानी अति स्राव से क्या रोग होता है। इसके अति क्रियाशीलता से होता है एक्सोथैल्मिक गोइटर और पल्म्यू, पल, पल्यूमर्स रोग। एक्सोथैल्मिक गोइटर जो होता है इसमें नेत्र गोलक के नीचे श्लेष्मा जमा हो जाता है एंड श्वास व हृदय की धड़कन बढ़ जाती है। एंड जो पल्यूमर्स रोग है या थायराइड ग्रंथि में जगह जगह गांठें पड़ जाती हैं। तो दोस्तों ये था थायराइड ग्रंथि के बारे में कि यह क्या है, कौन कौन से हार्मोन्स उत्पन्न होते हैं, इसके कार्य क्या है, कौन कौन से रोग होते हैं। I hope कि दोस्तों सभी टॉपिक आपको समझ में आए होंगे, कोई भी डाउट नहीं होगा आपको। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।